तो आज के इस वीडियो में हम अन्बॉक्स करेंगे साइन्स माइक्रोस्कोप एक माइक्रोस्कोप है जो की किट्स यूज खरते हैं अपने आज पास की चीजों को अब्जर्फ करने के लिए तो आज हम इसको ओपन करेंगे तो सबसे पहले हम बॉक्स देख लेते हैं तो यहां पर हमें माइक्रोस्कोप कंस्ट्रॉक्टिट बताया गया है तन यहां बताया गया है fostering children's ability to observe and to begin the journey of exploration of the wonderful microbial so the same thing कि इसे जो small बच्चे हैं वो अपने आज पास की surroundings की material को observe कर सकते हैं यहां पर इसी माइक्रोस्कोप का color एक और बताया गया है and microscope की knowledge दी गए है microscope uses दिए गए है then पीछे हां यहां हमने दिखता है कि हम इसमें क्या के मिल रहा है so यह भी अभी हम देखेंगे जब हम इस open करेंगे तो then यहां हमें यह बताया गया है कि कितने तरीके से magnification कर सकते है किसी भी चीज़ की so सबसे पहले thousand then four hundred then one hundred one thousand two hundred so यह तीन तरीके से magnification कर सकते है so चलिए अब इसे open करते हैं so यहां टॉप्स ओपन होगा so यह थर्मा फॉल में अंदर आता है so इसले इसमें इसको निकाल रहा है इस तरीके से so अभी हम बार बार इसमें से सारी चीज़े निकाल रहा है so सबसे पहले ही मैं आसे निकाल रहा है so मैं आपको नेम्स भी बताता रहता है side by side इसमें से इसमें से देखिए so यह है एक four six I think four six है जिससे की हम किसी भी चीज को होल्ड कर सकते हैं यहां पर क्योंकि एक ही नेम बहुत अलग है that is one मैंने लिया बाकी आपने इस चीज को अपने घर पे देखा होगा and then rest यह एक चीज के लिए है कि हम इसे किसी भी पार्टिकल को होल्ड करें and then अपने माइक्रोस्कोब की जहां हम अब्सर्फ करते हैं पर हम उसे ड्रॉप कर दें so it is used for that then next thing हमें हां बल रही है collection bottle so इसका use भी लिखा गया use for filling और storage solid liquid and various chemicals regions so this में हम store कर सकते हैं कोई भी चीज इस तरीके से देख सकते हैं bottle erase की क्या so this में हमें same to same एक और रही है bottle then यहां हमें मिलता है box जिस पर लिखा है plastic wear so इसका use है used for filling specimen so इसे भी open करते हैं so इसमें यह देखे इसमें हमें एक strip मिली है जिसमें हमें circles की shape में हमें कोई-कोई चीज़े दिख रही है so I think की जो हमारी जो slides है इसमें पहले हमें अपना जो भी material है वो लगाना है then उसके ओपर हमें टेप लगानी है 5 & 6 हमें 6 ऐसी we can save for paste string पीछे की साइट से वाजी steps मिल रही है और फिर यहां मैं आपको दिखाओं तो हमें यहां पहले से ही इसमें कुछ materials I think यह thread है यह thread इसमें पहले से ही डाला हो है so एक slide हमें पहले से ही बनी वे मिल रहे है ताकि हम इससे easily observe कर सके हैं इसमें threads है इसके अलावा हमें हम 4 और slides हो रही है so यह 4 सारी की सारी blank है इसमें कुछ भी नहीं है इसमें हम अपना कोई भी material जो है वो observe कर सकते हैं अब हम इसमें कर देंग इसमें कर देंग तो यह देखिए है माइक्रोस्पे तो इसमें नोने हमें कुछ चीजे बताए हैं तो वह मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले यहां पर हमें है ट्री लेंसे मिल रहे हैं सो इससे इसमें लिखा विवाय की कौन से लेंस में कितना जूमिन कर सकते हैं साप उसी अकॉर्डिंग आपको जैसे जो अबसर्फ करना आप उसके हिसाब से से इस तरीके से रोटेट कर सकते हैं यहां भी मैं आपको बता दो इससे हम अप और डाउन कर सकते हैं इसका लेंस यहां पर हमें यह भी इसका माइक्रोस्कोप का कोई पार्ट है जिससे की हम जो नीचे जो यह वाली इसमें राउन्दिंग चोती हुई है वह इसी को अप डाउन करने के लिए दी हुई है आप देख रहे होंगे इसको देन हम तॉप पर आते हैं तो हमें एक कैप मिलती है यहां इसको हम जब उपन करेंगे तो हमें आप माइक्रोस्कोप का लेंस व्यू मिल सकता है लेकिन यह आपको ऐसे ही वर्क नहीं करेंगा तो इसको वर्क करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा आप इसके बिल्कुल बॉटम में आएंगे तो आप देखेंगे यहां पर एक सेल डालने का स्पेस दिया हुए तो आपको सबसे पहले आपको सबसे पहले हैं से प्र इसके आपको सड़ डालने पढ़ेंगे उसके बाद ही वर्क कर पाएगा तो आपको देख पा रहे होंगे तो इसे वापिस चाइट करके आपको इस तरीके से देन आपको यहां एक बटन लिख रहा हुए इसमें और आफ दिया हुए तो जब आप इसे और करेंगे देन इसकी वर्किंग स्टार्ट हो जाएगी उसके बाद आप इसमें से कोई भी चीज अब्सर्व कर सकते हैं इस तरीके से इस माइक्रोस्कोपिक बाक्स में इतना ही मिल रहा था अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्स्प्राइब कीजिए मीट इन मैं नेक्स वीडियो और इस यू वाट दाट मैंने कहा से लिया है उसका कितना प्राइस है तो डिस्क्रिप्शन बाक्स में आपको एक एमेल मिलेगी तो इस पे आप जाके मेरे को मेल कर सकता है I will tell you and then bye bye I